अर्विंद केज रिवाल पर आम आदमी पार्टी और बीजपी के नेता अब यहाँ पर आमने सामने दिखाई दे रहे हैं अर्विंद केज रिवाल पर खमला करते हुए यह कहा है कि केज रिवाल जी जो कहकर राजनीती में आये थे उसके बाद जो कुकरते उन्होंने किया उसका जवाब अन्ना जी ने दे दिया है अर्विंद केज रिवाल जी जो बाते बोल के सत्ता में आये थे उसके बाद जिस पेकार के कुर कर्म उन्होंने किये हैं उसका जवाब शद्दे अन्ना हजारे जी ने दे दिया है उसके बाद हमें और किसी को कुछ कहने की आवश्यक्ता नहीं है अन्ना अजारे जी दुखी है आम आदमी पाटी के अर्विन केश जिवाल के EG की कस्टडी से दिल्ली के जल मंत्राले को आदेश जारी करने के दावे पर एक नया सियासी बवाल खड़ा हो चुका है दिल्ली की जल मंत्री आदिशी ने इस बात का दावा किया है कि केश जिवाल ने उन्हें EG की हिरासत में रहते हुए काम करने का आदेश दिया है लेकिन भाटी जनता पाटी ने उस ओर्डर को ही फर्जी बता दिया E.D. की कस्टरी से जारी अर्विंद केजिरिवाल की सादेश पर दिल्ली की गर्म सियासत में फिर उबाला गया दिल्ली सरकार में जल मंत्री आदिशी ने बखायदा प्रेस कॉन्फरेंस करके दावा किया कि मुख्यमंत्री अर्विंद के जरिवाल गरफतार होने के बावजूद दिल्ली के लोगों की फिक्र में परिशान है इसलिए वो एडी की कस्टडी में रहते हुए भी काम में लगे हैं और वहीं से उन्होंने दिल्ली को पानी की समस्या से बचाने के लिए ओडर दिया आतिशी ने मीडिया के सामने वो आदेश पढ़कर भी सुनाया इस पर बीजेपी ने भी मीडिया को बुलाया और आरोप लगाया कि दिल्ली के मुख्यमंत्री के दफ्तर को हाईज्यक कर लिया गया है ऐसा इसलिए क्योंकि आतिशी ने जिस आदेश को पढ़कर सुनाया उस पर ना तो किसी अधिकारी का नाम है और ना ही ओडर नमबर लिखा है अर्विन केज़िवाल जी ने लिखा है कि मुझे पता चला है कि दिल्ली के कुछ इलाकों में पानी और सीवर की काफी समस्याएं हो रही है इसे लेकर मैं चिंतित हूँ चूकी मैं जेल में हूँ इस वज़े से लोगों को जरा भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए गर्मिया भी आ रही है जहां पानी की कमी है वहां उचित संख्या में टैंकरों का इंतिजाम कीजिए मुखे सचिर समेत अन्य अधिकारियों को उचित आदेश दीजिए ताकि जनता को किसी तरहां की परिशानी ना हो जनता की समस्याओं का तुरंत और समूचित समाधान होना चाहिए जरूरत पढ़ने पर उपराजिपाल महोदे का भी सही उग ले दिल्ली के मुख्यमंत्री के दफ्तर को इलीगल तरीके से अपरेट किया जा रहा है दिल्ली के मुख्य मंत्री के दफ्तर को हाईजैक किया हुआ है जिस अफसर को अर्विंद केज रिवाल जी ने मुख्य मंत्री के तौर पर अपने साथ लगा रखा हो और उसकी इजाज़त दिल्ली के लेफिनेंट गुर्नर साब ने दियो केवल और केवल उसी को अधिकार है चिठी इशू करने का वह भी तब जब मुख्य मंत्री जी उनसे कम्मुनिकेट करके कहें कि मेरे भ्याव पर चिठी इशू करो रेड़ी पर भी आहमाद्मी पार्टी और बी जेपि आम ने सामने आ गई की बाचिपा का कौन सा Running에서는 मिला कब मिला कहां मिला क्या बात चीत हुई कु तो बात्चीद हुई होगी तो यह राजीती करें जो मूल बात है उसका उत्तर दें कि यहां पर जो इनका व्यक्ति था विजय नायर उसको सरकारी बंगला देर खाता उस सरकारी बंगले में फेसर पे बात थोरी थी क्या इन्होंने पैसे टांस्वेर कराए नी कराए अपने तो में क्या इन्होंने यहां से गोआ पैसे बेजे नि بेजे इसका उत्तर दें क्या इनके एक विज़ायक, नकदी के साथ पकड़े गे थे ने पकड़े गे थे पकड़े जाति हूंने बातों के जवाब देना शराब घोटाले में केज रिवाल की गिरफतारी ने आम आदमी पार्टी और बीजेपी की सियासी लडाई को तेज कर दिया है दोनों पार्टीयां एक दूसरे को घेरने का कोई मौकान नहीं छोड़ रही है वहीं आपको बता दे अर्विन के जिवाल को लेकर इंडिया गठबंदन ने एक साजा प्रेस कॉन्फरेंस बकायदा किया और इसमें अलाम कर दिया है कि 31 मार्च को गठबंदन की एक महा रैली दिल्ली के रामलीला मैदान में आयूजित होने जा रही है और इस पर बीजेपी ने इंडिया अलाइंस को ईडी अलाइंस करा दे दिया है इस दड़ाई को और तेश करने के लिए और ब्यापक बनाने के लिए हम लोगों ने इंड़ा लिया है कि 31 तारीक को रभिवार के दिन 10 बजे पूरी दिल्ली रामलीला मैदान में इकठा होगी महा रैली इंडिया गठबंधन मिल करके महा रैली 31 तारीक को 10 बजे रामलीला मैदान चलो का नारा गूजेगा दिल्ली के अंदर और ना सिर्फ दिले बल्कि पूरे देश के लोगों से मैं अपील करना चाहता हूँ इंडी अलाइंस नहीं मैं इनको कहूँगा E-D अलाइंस, इंडी अलाइंस नहीं मैं इनको कहूँगा CBI अलाइंस, मैं कहूँगा क्स्क्रप्शन के लोग जो जेल पर हैं जो बेल पर हैं उनका अलाइंस, एक बात बहुत स्पष्ट है, इंडी अलाइंस का परपस ये था, मै बार-बार कहता था जेल और बेल से बचना आज पश्ट हो गया इसी इंडी अलाइंस की कॉंग्रेस ने अर्विंद केजरिवाल जी के खिलाफ कंप्लेंट करके कहा था इन पे कारवाई करो और दिली के मुखे मंत्री अर्विंद केजरिवाल की गिरफतारी को लेकार इंडिया गठ बंदन में अब दरार पड़ती हुई दिखाई दे रही है खास तोर पर कॉंग्रेस पार्टी के कही नेता पार्टी लाइन से हटकर केजरिवाल पर हमलावर हैं वो केजरिवाल की गिरफतारी को सही खरार दे रहे हैं बलकि कॉंग्रिस के कुछ नेता तो अब केजरिवाल की इस्तिफ़े की मांग तब करने लगे हैं इडी ने शराब घोटाले के आरोप में केजरिवाल को गिरफतार किया और इंडिया गटबंदन में तूफान आ गया गटबंदन के बड़े बड़े नेता इसी बात पर एकमत नहीं है कि केजरिवाल की गिरफतारी को सही ठहराना है या गलत यही वज़ा है कि इस मुद्दे पर इंडिया गटबंदन में दो फाल होती नजरा रही है वैसे तो शुरुवास से विपश्च गटबंदन केजरिवाल की गिरफतारी को राजनीतिक साजिश ठहरा रहा है इसी वज़ा से एक दिन पहले दिल्ली में आईटियों के पास आम आदमी पार्टी के साथ इंडिया गटबंदन के बाकी दल बीजेपी के खलाब फलक पर उत्रे राहुल गांधी से लेकर शरत पवार और अखलेश यादव जैसे इंडिया गटबंदन के बड़े नेता केजरिवाल की गिरफतारी पर आग बभूला है वो गिरफतारी को असमवेदानिक कदम बता रही है राहुल गांधी ने तो और विंद केजरिवाल की गिरफतारी के तुरंत बाद ही प्रधान मंतरी पर निशाना भी साथ दिया दो टू कहा था कि इंडिया गटबंदन बीजेपी को मुह तोड जवाब देगा लेकिन कॉंग्रियस के कुछनेता राहुल गांधी को ठेंगा दिखा रही है वो केजरिवाल पर तीखे बयानों के तीर चला रही है इमांदारी का हमको 2011 से लेके 2014 के भी जबज़स पार्ट पड़ाये गया था जिनकी तरफ से जिसने कहा कि मैं इमांदारी कटर इमांदार हूँ ऐसा व्यक्ति नेतिकता का जो एक बुन्यादी आधार है उसका कोई भी एक प्रदर्शन नहीं कर रहा है सरकार चलाने में काफी वक्त लगता है काफी भुष्कले आती हैं काफी जद्दो जहद होती है तो मेरा व्यक्तिकत यह होगा कि अगर वो किसी और को मनुनित कर दे या पार्टी चुल ले तो शायद बहता रूप से अगले कुछ दिन सरकार चलेगी अरविंद केजरिवाल कॉंगरिस के खलाफ अंदोलन चला कर राजनीती में कूदे थे ऐसे में ऐसा लगता है कि कॉंग्रेस के कैनेता आज तक उनसे दुश्मनी भूलाने को तयार नहीं है आज यहीं है